जय हिंद दोस्तों, जितने भी CUET 2024 के एस्पिरेंट्स रहे हैं, जिन लोगों ने भी CUET का एग्जाम दिया है और जिनको भी भारत के टॉप यूनिवर्सिटीज में एडमिशन लेना है, ध्यान से सुनिएगा मेरी बात। आज मैं आपको TOP 5 BIGGEST UPDATE बताने वाला हूं CUET 2024 का। मतलब अभी रिसेंट डेज में जितनी भी इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन आई है और जो भी चीजें फ्यूचर में होने वाली है वो सारे डेटा आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। तो ये वीडियो आपका एंड टू एंड सोल्यूशन होने वाला है। और अगर आप एक ऐसे व्यक्ति हो जिनका CUET का स्कोर काफी कम आ सकता है, अगर आपको एक्सपेक्टेशन है, जैसे कि मान लो अगर आपका 200 नंबर आएगा या 250 नंबर आएगा या फिर 150 मार्क्स आएगा या फिर इससे भी कम 100 मार्क्स आ सकता है, 300 मार्क्स आ सकता है, 350, तो भैया आज इस वीडियो में मैं आपको सोल्यूशन दे दूंगा कि कैसे आपका भारत के टॉप university में एडमिशन होगा, वो भी CUET के काफी कम स्कोर के साथ। तो भैया वीडियो एंड तक देखिए और अगर आप इस चैनल पर नए हो तो प्लीज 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 इस चैनल को, वीडियो को, हर चीज को भर भर के सपोर्ट दीजिए। अब मेरी बात सुनो, सबसे पहला जो अपडेट निकल कर आया है यह है प्रोविजनल आंसर की, और यह बहुत इंपॉर्टेंट है। अभी आपका प्रोविजनल आंसर की आउट हो चुका है और जहां पर आप ये चीजें देख सकते हो कि आपने जो जो आंसर सिलेक्ट करा था उसमें से कौन-कौन से आंसर सही है। तो आपका प्रोविजनल आंसर की आउट हो चुका है और ये जो प्रोविजनल आंसर की है ये आपका एनटीए के वेबसाइट पे आपको मिल जाएगा, कॉमन university एंट्रेंस टेस्ट के वेबसाइट में, CUET 2024 के वेबसाइट में ऊपर ही आपको फ्लैश करते हुए दिखेगा। लेकिन यहां पर एक बहुत बड़ी गड़बड़ी हो गई है। अब बताओ गड़बड़ी क्या हुई है? इतनी बड़ी गड़बड़ी हुई है जो आज तक CUET के इतिहास में कभी नहीं हुआ। ध्यान से सुनिएगा, अपडेट नंबर 2, यहां पर प्रॉब्लम यह आई है कि CUET एग्जाम को वापस से री एग्जाम कराने की बात की जा रही है। दोबारा CUET एग्जाम हो सकता है। अब बोलोगे अब कैसे? तो देखो यहां पर बात क्या चल रहा है, the NTA is also addressing the public grievances received regarding the exam conducted for CUET 2024। देखो बहुत से बच्चे ऐसे हैं, ध्यान से सुनिएगा, इन केस एक नोटिस आई है, in case you are not able to view your OMR record response you may email your grievances to this email. आपको यहां पर ईमेल करना है। बहुत बच्चे ऐसे हैं जिनका CUET का पेपर ही नहीं शो कर रहा है, जो अपना OMR शीट अपना रिस्पॉन्स देख ही नहीं पा रहे हैं, उनका पेपर कहीं नहीं शो कर रहा है, ऐसा लग रहा है उन्होंने एग्जाम दिया ही नहीं है। लेकिन बहुत ऐसे बच्चे हैं जो CUET एग्जाम दिए हैं लेकिन उनका पेपर नहीं शो हो रहा है। तो उस केस में CUET एग्जाम को रीअपियर करने का मौका दिया जाएगा उन स्टूडेंट को। कब? यहां पर डेट भी मेंशन कर दिया गया है, ठीक है।
आपको यहाँ पर जो भी डेटा है यहाँ पे डाल देना है एंड आपका जो एग्जाम है यहाँ हो सकता है, देखिए committee to redoing the exam for these candidates at selected centre any day between 15 से 19 जुलाई के बीच में आपका कभी भी एग्जाम हो सकता है। कब? 15 से 19 जुलाई के बीच में आपका कभी भी री CUET एग्जाम हो सकता है। अब बताओ इसमें बच्चों की क्या गलती रही है? जिन बच्चों ने CUET एग्जाम ऑलरेडी अपना दे दिया है, जो अभी तक कुछ भी प्रिपेयर नहीं किया, मतलब इतने दिन से जिन्होंने कुछ प्रिपरेशन छोड़ दिया, CUET एग्जाम दिए हुए काफी लंबा समय हो गया और स्टिल उनको पेपर अब नहीं दिख रहा है, तो इसमें बच्चों की क्या गलती है? इसमें तो साफ एनटीए की गलती है, इसमें तो यूजीसी की गलती है, और उस गलती के कारण बच्चों को वापस से अब CUET एग्जाम में रीअपेयर करना पड़ेगा। कितने बच्चे ऐसे होंगे जो शायद अब एग्जाम नहीं दे पाए, जो कहीं आउट स्टेशन चले गए हैं, जो हो सकता है एग्जाम देने के मूड में ही नहीं थे, जिन्होंने जिन जो भूल गए, ये भी तो हो सकता है। बहुत बच्चे ऐसे हैं जिन्होंने एग्जाम में क्या दिया वो वो भी भूल गए, क्या लिखा क्या दिया क्या क्या था क्या सिर पैर, उनको कुछ नहीं याद है, तो वो वापस से एग्जाम कैसे दे सकते हैं? आप इतनी जल्दी 15 से 19 जुलाई के बीच में बोल रहे हो any day, any day between, आप अपनी गलती बच्चों के ऊपर थोप रहे हो पूरी पूरी। इससे अच्छा आप ऑनलाइन एग्जाम देते, आप कंप्लीट सीबीटी मोड पे एग्जाम देते, लेकिन आपने ओएमआर शीट दिया जानबूझकर, जबकि ओएमआर जो हार्ड कॉपी होता है उसके खोने के चांस है, कुछ भी हो सकता है उसके साथ, जो कि हार्ड हार्ड डेटा है। आपने पेन पेपर एग्जाम दिया, इतना बड़ा रिस्क लिया है, लाखों बच्चों का करियर दांव पे है, और इन बच्चों का अब क्या होगा आप ये बताइए। ऐसे केस में दिल्ली विश्वविद्यालय दिल्ली विश्वविद्यालय बोल रही है हमें नहीं पता कि हमारा सेशन कब शुरू होगा, इतने सारे कॉलेजेस ऐसे ही बैठे हैं। CUET अभी अगर फिर से एग्जाम होगा तो इनका रिजल्ट कब आएगा आप सोच के देखिए, कब आएगा इनका रिजल्ट, ठीक है। तो इसीलिए मैं आपको बोल रहा हूं, ध्यान से सुनिएगा कि देखिए इन सब चक्करों में अभी मत पड़िए। मैं आपको बार बार बोल रहा हूं, अगर आपको लगता है, देखो अगर आप ब्राइट स्टूडेंट हो, बहुत अच्छा है, तो आप तो जाओ तो आप आराम से क्रैक कर लोगे, दिक्कत नहीं है। लेकिन आप एक average, above average, below average kind of student हो तो आपको इन फद्दों में नहीं पड़ना है। मैं बार बार बोल रहा हूं, आपको अपना एडमिशन कर लेना है भारत के टॉप university में direct through college Vidya dot com. जी हां, ये है COLLEGE VIDYA डॉट कॉम। ध्यान से सुनिएगा, प्रमोशन नहीं कर रहा हूं, आपके हित में बता रहा हूं। COLLEGE VIDYA डॉट कॉम इसका नाम है इस वेबसाइट का, इसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन एंड कमेंट में दोनों जगह मेंशन है, ठीक है। COLLEGE VIDYA डॉट कॉम पे आपको आना है, यहां पर आपको साइन इन करना है, साइन अप करना है, अपना मोबाइल नंबर वगैरह ईमेल आईडी डालने के बाद आपको यहां पर यूजी कोर्स मिलेगा ऑप्शन, आपको यहां पर आना है और यहां पर आप मन चाहे किसी भी कोर्स में एडमिशन लेकर अभी से पढ़ाई शुरू कर सकते हो। इसमें सिर्फ आपका ट्वेल्थ का मार्कशीट चाहिए, CUET का स्कोर कितना भी आया उससे फर्क नहीं पड़ता। अगर आपने Board Exam दिया है और उसमें अगर आप पास हो तो आप भारत के किसी भी टॉप university में ऑनलाइन पढ़ाई कर सकते हो घर बैठे बैठे। COLLEGE VIDYA डॉट कॉम भारत का सबसे बड़ा ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है, मतलब ऑनलाइन मतलब यहां पर यूजीसी के जितने भी बड़े-बड़े universities हैं सारे के सारे COLLEGE VIDYA प्लेटफॉर्म पे रजिस्टर्ड है।
सारे के सारे। आप किसी में भी एडमिशन ले सकते हो, घर बैठे बैठे पूरी पढ़ाई कर सकते हो, आपको कहीं जाने की जरूरत नहीं है। आपका फीस भी बढ़ेगा, आपका ग्रेजुएशन भी होगा, फीस ज्यादा लगने नहीं वाला है, कहीं बाहर जाके पढ़ोगे नहीं तो खर्च भी ज्यादा नहीं लगेगा। ए टू जेड सारी चीजें ऑनलाइन पे होगी, कंप्यूटर पे होगी, मोबाइल पे होगी, बड़े शहर में भी जाने की जरूरत नहीं है, सारी चीजें यहीं पर हो जाएगी प्रॉपर। और अगर आपका कॉलेज में कल को एडमिशन हो भी गया तो आप वो भी साथ में कर सकते हो, डुअल डिग्री एक साथ हो जाएगा। तो बेटर आपको मिलेगा स्किल, बेटर सर्टिफिकेट मिलेगा, ज्यादा आपके करियर अपॉर्चुनिटीज खुल जाएंगे, ज्यादा दरवाजे खुल जाएंगे, हायर प्लेसमेंट हो सकती है। भैया COLLEGE VIDYA डॉट कॉम तो आपको 100% प्लेसमेंट असिस्टेंस प्रोग्राम भी दे रही है सात हजार रुपए का फ्री ऑफ कॉस्ट में, अगर आप मेरे लिंक से जाओगे तो। प्लस आपको स्कॉलरशिप भी दिया जाएगा, भर भर के चीजें, ईएमआई फैसिलिटी भी दिया जाएगा। आप कोई भी कोर्स उठा लो, बीए, बीकॉम, बीएससी, बीबीए, बीटेक, कुछ भी करना है आपको, मान लो आपको करना है ऑनलाइन बीए, आप सिंपली ऑनलाइन बीए पे क्लिक करोगे, अपना अकाउंट यहां पे बना लोगे एंड आपके सामने भरपूर यूनिवर्सिटी खुल जाएंगे। जैसे एलपीयू ऑनलाइन, आप एलपीयू ऑनलाइन पे क्लिक करोगे आपके सामने सारा डेटा खुल जाएगा। आप अप्लाई टू university पे क्लिक करोगे, आप डायरेक्ट एलपीयू पे एडमिशन के लिए पहुंच जाओगे, कुछ नहीं करना है, ठीक है। सेमेस्टर फी कितना कम है, मात्र सोलह हजार रुपए, मात्र सोलह हजार रुपए। एंड इसमें भी आपको ईएमआई फैसिलिटी मिल जाएगी जो कि COLLEGE VIDYA वाले खुद करा कर देंगे। आपको यहां पर फीस दिख जाएगा, कितना कितना फीस है, क्या है। आपको ई लर्निंग एक्सपीरियंस यहां पे दिख जाएगा, आपको एलुमनाइज का क्या रिव्यू है वो सारी चीजें यहां पे दिख जाएगा, क्या क्या एलुमनाइज बोल रखे हैं, एंड प्लेसमेंट कहां मिलने वाला है वो भी मिल जाएगा। आपको दो university को एक साथ कंपेयर करना है तो आप दो दो university को एक साथ कंपेयर करके देख सकते हो। आपको कोई प्रॉब्लम आता है तो आप COLLEGE VIDYA के एक्सपर्ट से डायरेक्ट बात कर सकते हो, उनके काउंसलर से। तो भैया CUET का रिजल्ट आने दो, जो होगा देखा जाएगा, पहले एडमिशन बुक कर लो क्योंकि समय बहुत इंपॉर्टेंट होता है। एडमिशन यहां पे बुक कर लोगे, बहुत बच्चों ने ऑलरेडी कर लिया है, फिर पढ़ाई करते रहना, कोई दिक्कत नहीं है। तो COLLEGE VIDYA का लिंक कमेंट में डिस्क्रिप्शन में पिन है, आप जाइए और चेकआउट कीजिए, फटाफट जाइए, ठीक है। अब यहां पर जब थर्ड सबसे बड़ी अपडेट की हम बात करते हैं तो ध्यान से सुनिएगा, थर्ड अपडेट आता है कि रिजल्ट कब आएगा। ध्यान से, रिजल्ट की जब हम बात करते हैं भैया तो रिजल्ट के नाम पे यहां पर आपके सामने क्या चिपकाया गया है, ध्यान से सुनिए। CUET UG result, देखिए CUET UG result 2024 live update, NTA to announce CUET 2024 result soon at cuetsamarth.ac.in। ये जो वेबसाइट है यहां पर आपका रिजल्ट अनाउंस होगा, ऐसे हालांकि इसमें नहीं होकर CUET के वेबसाइट पे होगा, लेकिन आप ऐसे सोचिए कि अभी आपका CUET का जो एग्जाम है वो वापस से रीअपियर होने वाला है, तो मतलब 20 जुलाई के पहले पहले तो आपके रिजल्ट आने का कोई चांस ही नहीं है। मतलब इस महीने के एंड तक आपका रिजल्ट आएगा। आप सोच के देखिए, इस महीने के एंड एंड तक, ठीक है। इसलिए मैं बोल रहा हूं रिजल्ट के भरोसे अभी मत बैठिए, अपना प्रिपरेशन शुरू कीजिए, कोई स्किल पे काम कीजिए। और जब हम बात करते हैं दिल्ली university के एडमिशन 2024 की कि भैया कब दिल्ली university का सेशन शुरू होगा, कब आप जाके डीयू में पढ़ाई करोगे, तो भैया रिजल्ट आया नहीं है, counselling शुरू नहीं हुआ है, फेज टू अभी तक खुला नहीं है, तो आप लगा लो कि यहां पर मिड सितंबर से पहले पहले तो आपका दिल्ली university में एडमिशन नहीं होने वाला। मतलब आप मिड सितंबर से पहले पहले तक कॉलेज में नहीं जा सकते हो, ठीक है। पहले मिड अगस्त की बात की जा रही थी, लेकिन अभी रिजल्ट को लेकर इतना लफड़ा हो गया है कि मिड सितंबर में जाके आपका रिजल्ट, सॉरी कॉलेज क्लासेस शुरू होगा।
तो इतना सारा डिले होते जा रहा है, भयानक डिले हुआ है और बहुत ब्लंडर कर दिया है यहां पर यूजीसी ने, जिसका मतलब खामियाजा बच्चों को भुगतना पड़ेगा। और हर साल कुछ ना कुछ एनटीए यूजीसी ऐसी गड़बड़ी करके बच्चों पे थोप देता है। बच्चे आते हैं, थोड़ा बहुत स्ट्राइक करते हैं, अनशन पे बैठते हैं, बात खत्म, फिर केस टल जाता है और इतनी बड़ी कमेटी के सामने कोई कुछ नहीं बोल पाता है, सबको पता है, ठीक है। एंड लास्ट जो सबसे बड़ी अपडेट है कि कॉलेज रजिस्ट्रेशन वगैरह का जब हम बात करते हैं दिल्ली university के फेज टू का, तो आपको पता होगा कि दिल्ली university का जो फेज वन है वो ऑलरेडी शुरू हो चुका है एंड जो फेज टू है वो आपके रिजल्ट आते ही अनाउंस किया जाएगा CUET का, एंड उसके जस्ट बाद थोड़े दिनों के अंदर अंदर फेज टू को क्लोज कर दिया जाएगा। तो इस बार आपको फेज टू में बहुत ज्यादा मौका नहीं मिलने वाला है, बहुत ज्यादा टाइम नहीं मिलेगा। तो इसीलिए जो भी आपको लग रहा है इतना स्कोर आपको आ सकता है, तो उसके अकॉर्डिंग अभी से अपना प्रेफरेंस थोड़ा थोड़ा बनाना शुरू कर दीजिए। प्रेफरेंस कैसे बनाते हैं वो जानना है तो कमेंट कीजिए, मैं ला दूंगा वीडियो। एंड अभी इलाहाबाद university और बी आर अंबेडकर university, ये दोनों बड़े बड़े university का रजिस्ट्रेशन ओपन हो चुका है, जाइए इनमें रजिस्ट्रेशन कीजिए। अगर इनका रजिस्ट्रेशन आपने सेपरेटली नहीं करा तो आपका इनमें एडमिशन नहीं हो पाएगा। तो बी आर अंबेडकर university और इलाहाबाद university का रजिस्ट्रेशन ओपन है, जाइए इनमें रजिस्ट्रेशन कीजिए और एडमिशन लीजिए। और अगर आपको भारत के टॉप university में पढ़ना है तो COLLEGE VIDYA के थ्रू एडमिशन लीजिए, ठीक है। बाकी अगर आप एनटीए में कोई भी गुस्सा हो, कुछ भी हो, ट्वीट कीजिए भर भर के, नीचे वीडियो में कमेंट कीजिए, मैं भी आपका रिप्लाई करूंगा। शुक्रिया वीडियो देखने के लिए, thank you so much. मिलते हैं अगले वीडियो में। Love you, tata, bye bye, जय हिंद।